omshanti. 9 फरवरी के ईश्वर दान में आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि हमें हर खजाने से भरपूर रहना है और हमें अखूट रहना है और अखंड महादानी बनना है। तो सर्व खजानों से संपन्न बन निरंतर सेवा करने वाले अखूट अखंड महादानी भवा। बाप दादा ने संगम युग पर सभी बच्चों को अटल अखंड का वरदान दिया है। टल नहीं सकता, होके ही रहेगा, हुआ पड़ा है। अखंड, खंडन नहीं हो सकता। 5 तत्वों की चीज़ें आप जितनी खरीद लें खंडित हो जाती हैं, लेकिन जो ज्ञान है, विद्या है, परमात्मा की दी हुई rajyoga विद्या, वो खंडित नहीं होती। गुण खंडित नहीं होते, शक्तियाँ खंडित नहीं होती हैं। जो इस वरदान को जीवन में धारण कर अखंड महादानी अर्थात निरंतर सहज सेवादारी बनते हैं कि हर सिचुएशन में सिर्फ देने की सोचते हैं, गुण दान करते हैं, शक्ति दान करते हैं, भरोसा दान करते हैं, आत्मविश्वास, आत्मबल दान करते हैं, वह नंबर 1 बन जाते हैं। द्वापर से भक्त आत्माएं भी दानी बनती हैं, लेकिन अखूट खजानों के दानी नहीं बन सकती, क्योंकि अखूट खजाने तो मिलते हैं परमात्मा पिता से, भक्ति से नहीं मिलते। विनाशी खजाने व या वस्तु के दानी बनते हैं। हम जब द्वापर युग में आते हैं, जो भक्त आत्माएं होती हैं वो भी दान करती रहती हैं किसी न किसी प्रकार का, तो विनाशी खजाने या वस्तु के दानी बनते हैं। लेकिन आप दाता के बच्चे जो सर्व खजानों से संपन्न हो, वह एक सेकंड भी दान देने के बिना रह नहीं सकते। संकल्पों से भी दान देना, आप बोलेंगे एक सेकंड भी दान नहीं देना तो क्या करूँ अभी मैं, किसी तो मिल रहा तो नहीं हूँ मैं। आप मिल रहे नहीं है, लेकिन अपने आप मन के पर्दे, बुद्धि के पर्दे पे आप उनको मिल रहे हैं। जो आप विजुलाइज करते हैं, जिसको विजुलाइज करते हैं, उसके प्रति जो फीलिंग चलती है वो फीलिंग उस तक पहुंच जाती है। तो ये भी हमें समझना बहुत ज़रूरी है। तो मन से जिसके बारे में भी हम सोच रहे हो दुआएं दें ताकि हम हल्के हों। हमारे हल्के होने से वो भी हल्के हो जाते हैं। तो ये सबको सिखाया जाता है brahmakumaris में, कैसे करें अपने आप को हल्का, आप भी आकर सीखें। omshanti.